नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल में। मेष राशि वालों के लिए अगस्त के महीने में जो बड़ी घटनाएँ हैं, जो गोचर के वर्ष में आपके साथ इस महीने हो सकता है, उसकी हम चर्चा करेंगे, जिसमें हम प्रत्येक चीज़, चाहे वो आपके फाइनेंस की बात हो, चाहे आपके घर परिवार की सुख सुविधाओं की बात हो, चाहे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हैं, चाहे संतान का सुख है, दाम्पत्य सुख है, बिजनेस प्रोफेशन भाग्य का साथ मिलेगा, या लाभ इस महीने आप कमाएँगे, या विदेश यात्राओं के लिए कोई योग है आपके पास, ये सब कुछ आज वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले राशि स्वामी से हम इसको आरंभ करते हैं। मंगल महाराज का गोचर आपकी जन्म कुंडली में वर्तमान में दूसरे स्थान में, धन स्थान में हो रहा है। तो इस महीने में जब मैं आपको ये कहने वाला हूं कि धन से संबंधित कोई परेशानी दिक्कतें हैं तो इस महीने वो सॉल्व हो सकती है, धन आपको प्राप्त होगा। उसका कारण बनने वाला है कि मंगल का, आप देखिए मंगल जो है वो बृहस्पति के साथ बैठे हुए हैं और बृहस्पति भाग्येश है, तो भाग्य के साथ जब भी राशि का स्वामी या लगन का स्वामी गोचर करता है, उसके साथ मिल जाता है, उसके साथ संबंध बनाता है, तो वो भाग्य से पैसा कमाने का समय होता है, विदेशों से पैसा कमाने का समय होता है, धर्म से, अध्यात्म से, नॉलेज से, एजुकेशन से पैसा कमाने का समय है। तो मंगल महाराज फाइनेंस से संबंधित कोई दिक्कतें परेशानी जो है वो आपकी इस महीने पूर्ण रूप से समाप्त करेंगे। गुप्त तरीकों से पैसा कमाने का योग भी यहाँ बन रहा है, किसी लेगेसी से, ससुराल से इस प्रकार का पैसा आपको मिल जाए, मंगल ये भी यहाँ पर दर्शा रहा है। दूसरा बड़ा कारण जो मंगल यहाँ पैसा देने वाले हैं वो है दूसरे स्थान के राशि का जो स्वामी है, क्योंकि जो शुक्र आपके धन की जब भी बात होगी तो शुक्र को देखा जाएगा, वो भी अच्छी परिस्थिति में है, वो पंचम भाव में बैठे हुए हैं, तो उसका जो डिस्पोजिटर है या उस घर का जो मालिक है, जो धन स्थान का मालिक है, वो भी अच्छे घर में गया है, तो पैसों का शुक्र भी आपको कह रहा है, जिसमें वाणी से, टीचिंग के क्षेत्र से एडवोकेट्स हैं, कथावाचक है, इनको पैसा मिलेगा, ऐसा दिखा, दिखाई दे रहा है। और वहीं पर शुक्र की दृष्टि आपके लाभ स्थान में भी है, जहां पर शनि महाराज विद्यमान है, तो लाभ स्थान पर इसकी दृष्टि होने की वजह से लाभ की परिस्थितियां मंगल आपके लिए शुक्र के द्वारा पूर्ण रूप से दिला रहा है। दूसरी बड़ी परिस्थिति इस महीने जो रहने वाली है वो है सूर्य महाराज का गोचर। सूर्य महाराज के गोचर को समझना आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है और ये वीडियो जो है वो 22 अगस्त तक का है, 22 जुलाई से लेकर के 22 अगस्त तक की जो परिस्थिति है उसको हम समझने की कोशिश कर रहे हैं और इसको आप लगन के हिसाब से भी समझ लें तो लगन के हिसाब से भी आपको समझ में आएगा, क्योंकि भाई जो लगन होता है वो हमारा व्यक्तित्व होता है, हमारी पर्सनैलिटी होता है। तो राशि और लगन को जब हम मिला लें तो ये वीडियो आपको समझ में आए। मैं सूर्य की बात कर रहा था। सूर्य इस समय जो है वो दक्षिणायन आरंभ हो गए, कर्क राशि में इनके 16 जुलाई को प्रवेश कर गए हैं और ये जो स्थान है ये आपका चतुर्थ स्थान है। तो सूर्य की वजह से इस महीने जो है वो घर में थोड़ा माता के साथ संबंधों में थोड़ा सा गुस्सा हो सकता है, आप क्रोध कर रहे हैं, परेशानी हो जाए, जिम्मेवारी आपको घर की ज़्यादा मिल जाए, सुख सुविधाएं कम हो सकती, क्योंकि यहाँ इस महीने आपको जिम्मेवारी मिलनी है। मेष राशि वालों को अगस्त के महीने में 22 अगस्त तक विशेष तौर पर कोई जो परिस्थिति 16 जुलाई से शुरू होनी है वो नौकरी को लेकर के है, कोई बड़ी जिम्मेवारी आपको यहाँ मिलने वाली है, बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी जॉब को लेकर के इस समय यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। तो इस प्रकार से सूर्य के गोचर को आप समझें और यही सूर्य की इस परिस्थिति की वजह से मकान खरीदना है, प्रॉपर्टी में पैसा लगाना है, इन्वेस्टमेंट करना है, तो सूर्य उसके लिए आपको पूर्ण रूप से प्रेरित कर रहे हैं, क्योंकि पंचम त्रिकोण भाव के स्वामी होते हैं और चतुर्थ केंद्र स्थान में गए हैं, तो विष्णु और लक्ष्मी का मिलन है, तो पैसों का आगमन आपको सूर्य के द्वारा भी यहाँ पर होगा और कुछ नई जिम्मेवारी यहाँ से प्राप्त करें। माता का स्वास्थ्य का थोड़ा विशेष तौर पर ध्यान रखें, घर में झगड़ा, क्रोध, हिंसा आपको नहीं करनी है। तीसरा ग्रह जो इस महीने विशेष परिस्थितियाँ लेकर के आएगा वो हम जब समझने की कोशिश करते हैं वो बुध को देखते हैं कि बुध हमें क्या देना चाहता है। और क्योंकि बुध इस महीने जो है वो 5 अगस्त से लेकर के 28 अगस्त की जो परिस्थिति है वो वक्री परिस्थिति है। तो मेष राशि वालों के लिए सबसे खराब ग्रह जो सबसे बुरे प्रभाव आपको जीवन में देता है वो बुध महाराज है। और अगर कोई क्रूर ग्रह के साथ बैठा है तो बहुत खराब। परंतु वर्तमान में जो इसकी परिस्थिति बन रही है, जो वक्री चाल में चला है, शुक्र के साथ आपके पंचम भाव में बैठा हुआ है, तो कागजों से संबंधित, डॉक्यूमेंटेशन से संबंधित जो भी चीज़ें हैं उसमें बहुत सावधानी इस महीने बरतना है। प्रेमी प्रेमिका से पत्राचार करना है, कम्युनिकेशन करना है, उसमें कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, संबंध आपके खराब हो सकते हैं। बुध की परिस्थिति है, कोई नया काम इस समय नहीं करना है। यात्राओं पे इस समय अगर आप अवॉइड कर सकें, बरसात का समय चल रहा है, श्रावण का महीना है, तो जितना अगर आप घर पे रहें तो अच्छा है, क्योंकि नदी नाले उफान पर होते हैं, नुकसान होने की संभावनाएं बनी हुई है। तो यात्राएं मेष राशि वालों को जब तक बुध वक्री परिस्थिति में नहीं करनी है। कोई नया पत्राचार, कोई नया बिजनेस, कोई नया कार्य जिस पर जिसमें कि नई शुरुआत होनी है वो वर्तमान में आप करते हुए उसका परहेज करें। बुध इस प्रकार की परिस्थिति यहाँ दर्शा रहा है। छोटे भाई बहनों से भी कोई परेशानी दिक्कतें हो सकती, ये दिख रहा है। परंतु इस महीने एक विशेष परिस्थिति बुध महाराज की वजह से, जो मैं लव रोमांस की बात कर रहा हूँ, तो मेष राशि वालों को प्रेम जो है वो पड़ोस में या निकट संबंध में या कहीं निकट आप जानने वाले हैं जिनको ऑफिस में है या कोई आपके पड़ोस में है जिनको आप पहले से जानते हैं, उनसे कि लव हो जाए, इस प्रकार की परिस्थिति बन रही है। पंचम भाव में आमोद प्रमोद के स्थान पर शुक्र महाराज भी बैठे हुए हैं और शुक्र महाराज सप्तम स्थान के हैं, तो वो पार्टनर आपको मिल सकता है विवाह के लिए। लव रोमांस में कोई मिसअंडरस्टैंडिंग आपकी उससे पहले हो गई थी, कोई दिक्कतें परेशानी है तो वो हो सकता है। जिनका कोई पार्टनर है उसके लिए बहुत अच्छा है, जिनका नहीं है कोई पार्टनर तो वर्तमान में कोई पार्टनर आपको यहाँ मिल सकता है और ये भाग्यवर्धक है, ये आपको बहुत ज़्यादा जो है वो फ़ायदा दे करके जाएगा। तो ये परिस्थिति शुक्र की यहाँ पर बहुत अच्छी है, क्योंकि उसके पश्चात शुक्र ने फिर 28 अगस्त के आसपास जो है वो आपके छठे स्थान में जाना है। तो उससे पहले कोई अच्छी खुशखबरी, कोई अच्छा समाचार, कोई अच्छा पत्राचार प्रेम को लेकर के, रोमांस को लेकर के आपको मिलने वाला है।
जो टीचिंग के क्षेत्र से जुड़े हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। अच्छा भाई, उसके साथ साथ जो स्टूडेंट्स लोग हैं तो आपके लिए तो वारे नारे हैं। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा स्थान है। शुक्र का पंचम भाव में वाणी का स्थान, बुद्धि का दूसरे स्थान का, इंटेलिजेंस धी का पंचम भाव में जाना, तो पढ़ाई में मन लगता है, पढ़ाई में कंपटीशन में व्यक्ति फोकस करता है, कंपटीशन में उसको सफलताएं मिलती है। क्योंकि वही परिस्थिति सूर्य की भी है, चतुर्थ स्थान को भी जो है वो हमारे एजुकेशन के लिए देखा जाता है, तो एजुकेशन में तो आपको सफलताएं प्राप्त होती हुई नजर आएंगी। सूर्य के लिए एक बात रह गई थी, मैं मेरे को याद आ गया। सूर्य की परिस्थिति चतुर्थ भाव में आपके रिलेटिव से, आपके दोस्तों से, यार मित्रों से आपको जो है वो फायदा दिलाने का समय है, उनका सहयोग मिलेगा और वो कोई ना कोई आपकी मदद करेंगे। तो सूर्य भी बहुत अच्छा प्रभाव वहाँ पर आपको चौथे स्थान में दे रहा है, जिसमें मैंने जैसे रोजगार की बात भी आपको कही है। देवगुरु बृहस्पति यथावत बने हैं दूसरे स्थान पे, धन स्थान में, और ये भाग्येश है। अब भाग्येश और मंगल का मिलन है आपकी राशि स्वामी का, दोनों मित्र हैं। सूर्य और जो मंगल है, बुध मंगल होता है, बृहस्पति होता है, सूर्य होता है, ये आपस में मित्रता का भाव रखते हैं। तो मंगल और बृहस्पति मित्र हैं, भाग्येश का राशि स्वामी के संबंध संबंध है, तो भाग्यों के द्वारा जो है धन वर्षा हो जाए, भाग्य के द्वारा उच्च अध्ययन का इस समय आपको समय प्राप्त हो सकता है। विदेश जाना चाहते हैं या जो लोग विदेशों में हैं, मीन मेष राशि वाले, ये परिस्थिति बहुत उन्नत प्रशस्त बनी हुई है। अच्छा फायदा मुनाफा आप इस महीने कमा सकते हैं जब तक मंगल महाराज यहाँ पर विद्यमान है। घर में कोई मांगलिक कार्य हो सकता है, शुभ कार्य हो सकता है, उसमें पैसों का व्यय हो जाए, चैरिटी दान पुण्य में, इस प्रकार की चीज़ों में मंगल आ, मंगल और बृहस्पति आपको इस प्रकार का लाभ दिलाएंगे। आ, उसके पश्चात शनि महाराज ला आपके जो है वो लाभ स्थान में बैठे हुए हैं और यहाँ से जो इनकी दृष्टि है वो शुक्र और बुध पर है, दोनों ही मित्र हैं। शुक्र की राशियों के मित्र होते हैं शनि महाराज और शनि की राशियों के मित्र होते हैं शुक्र महाराज। तो शनि महाराज वक्री परिस्थिति में मेष राशि वालों को, क्योंकि यहाँ से इनकी दृष्टि लगन पर भी है, आपकी राशि पर भी समय शनि की दृष्टि है, परंतु अब ये दृष्टि कमजोर है, ये वीक हो गई है। तो इस प्रकार से जो दुष्प्रभाव आपको पहले मिल रहे थे, काम आपके अटके हों, नुकसान हो रहा होगा, लाभ नहीं हो रहा था, तो वो अब समाप्त हो जाएगा। अब लाभ की परिस्थितियाँ पूर्ण रूप से शनि द्वारा भी होगी, क्योंकि शुक्र और बुध इनको धन देने के लिए प्रेरित करेंगे। तो उसकी दृष्टि में ये अमृत घुल गया है, बहुत अच्छी प्रभाव यहाँ पर लिए हुए रहेंगे। और साथ ही साथ जो देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि है वो कर्म स्थान में है, आपके दशम स्थान पर उसकी नवम भाग्य दृष्टि है, तो कर्म से संबंधित विषय में इस महीने आपको जरूर लाभ मिलने वाला है। और ये जो राशि के साथ इसका संबंध है, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि नौकरी लग जाए, नौकरी में परिवर्तन हो जाए, तो ये कार्य क्षेत्र में भी इस प्रकार की परिस्थितियाँ बनी हुई है। भाग्य का, नौकरी का, लाभ की पूर्ण परिस्थिति इस प्रकार से ये ग्रह यहाँ पर दर्शा रहे हैं।
बारहवें भाव में आपके राहु महाराज का गोचर हो रहा है और आपके छठे स्थान में केतु है। ये दोनों उल्टा हो गया। अगर ये अच्छा होता तो राहु छठे भाव में अच्छा माना जाएगा और केतु बारहवें भाव में, तो थोड़ी दिक्कतें परेशानियां तो मेष राशि वालों के लिए इन दोनों ही ग्रहों से बनी हुई है। थोड़ा पैरों में चोट लग जाती है, व्यर्थ के खर्चे हो जाए, तो राहु की परिस्थिति यहाँ पर दर्शा रही है। राहु के उपाय करें, राहु की शांति करें और विशेष तौर पर ये श्रावण का जो महीना है इसमें जप तप उपवास जितने भी आप करते हैं, कोई मंत्र को सिद्ध करते हैं और विशेष तौर पर अगर आप इसका पूर्ण रूप से लाभ लेना चाहते हैं तो हमारे संस्थान से जुड़ सकते हैं, जिसमें हम आपको श्री यंत्र प्रदान करेंगे। श्री यंत्र को रखने से अपने घर परिवार में, पूजा के स्थल पर, ऑफिस में, कार्यक्षेत्र में, तो जो जितने भी दुष्प्रभाव होते हैं, चाहे वो ग्रहण दोष है, रुद्र दोष है, आपको राहु का कोई दुष्प्रभाव जीवन में है, शनि का कोई दुष्प्रभाव है, उस यंत्र को रखने से ही सभी कार्य जो है आपके सिद्ध हो जाते हैं और दुख तकलीफें समाप्त हो जाती हैं। तो राहु की काट इस प्रकार से आपको मिलने वाली है। श्रावण के महीने का पूर्ण रूप से आप इस्तेमाल कीजिए, रुद्र अभिषेक कीजिए, सोमवार के व्रत उपवास जितना आप कर सकते हैं, राहु की काट वहां पर आपको मिल जाएगी। केतु छठे स्थान में है तो बहुत ज़्यादा व्यक्ति अधीर रहता है, बहुत ज़्यादा साफ सफाई का है, तो ज़्यादा आपने किसी को परेशान नहीं करना है। अपनी जो प्रवृत्ति व्यक्ति की होती है वो बहुत ज़्यादा वर्कहोलिक हो जाता है, काम में मीन मेक निकालना शुरू करता है। और यही परिस्थिति थोड़ा सा ध्यान रखने की है कि आपके शत्रु कार्य क्षेत्र में खड़े हो जाए, जो सर्विस सेक्टर है, ऑफिस में जहाँ आप काम करते हैं, पीठ पीछे कोई शत्रु बन जाए, आपकी बातों को बुरा मान ले, तो थोड़ा शांतिपूर्वक आप इस समय को भी आगे निकाल लीजिए। केतु के लिए आप दान कीजिए, लोगों को जो है वो आप जितना जैसे कंबल का दान हो गया, मछलियों को आटा हो गया डाल दें, चींटियों को कुछ खाने की चीज़ें डाल दें, तो ये फिर आपके लिए केतु भी ज़्यादा दुख की तकलीफें लेकर के नहीं आएगा। दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, विशेष तौर पर पंचम अध्याय है, देवी की स्तुति करें, तो उससे भी ये जो, जो है वो राहु और केतु के दुष्प्रभाव है दूर हो जाते हैं। तो ये श्रावण के महीने में विशेष तौर पर आपको उपाय करने चाहिए। और मेष राशि वालों के लिए ये महीना अगस्त जो 22 अगस्त तक का है बहुत अच्छी खबर लेकर के आ सकता है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.